पाकिस्तान से आई सीमा हैदर की मुसीवत है कि कम होने का नाम ही नहीं ले रही है उसका पहला पती अब उसे कोट की दहलीस तक ही चलाया है अब कोट ने गुलाम को भी दस जुन को पेश होने को कहा है क्या है पूरा मामला आईए जानते हैं सीमा हैदर का पाकिस्तानी पती उसके खलाप कानोनी जंग लड़ रहा है वो सीमा को कोट तक ले आया है गुलाम हैदर ने सीमा और सचिन मीना पर धोखा धड़ी का केस दर्ज किया है और अब इसी मामले में सीमा पर कानोनी शिकन जा कर सकता है सुरजपूर सेशन कोट ने गुलाम हैदर को गवाही देने के लिए नोटिस जारी किया है गुलाम हैदर को 10 जून को भारत आकर अदालत में गवाही देनी होगी कोट ने गुलाम को सतारे दस्तावेज और सबूत पेश करने को कहा है अगर गुलाम हैदर के आरोप सावित हो गए तो सीमा और सचिन के लिए मुश्किले बढ़ सकती है गुतम बुद्नगर की फैमली कोट ने सीमा हैदर, सचिन मीना, वकील एपी सिंग, शादी कराने वाले पंडिक और बारातियों को 27 मई को हाजिन होने के लिए कहा है इसके अलावा गुलाम हैदर ने सीमा के साथ भारत आये, नाबालिक बच्चों के धर्म परिवर्तन पर भी सवाल उठाया है गुलाम हैदर के वकील मौमिन मलिक का कहना है कि कोट के आदेश के बाद गुलाम के भारत आने में कोई परिशानी नहीं आएगी, उसे वीजा भी मिल जाएगा दरसल सीमा और सचिन ने अपनी शादी की सालगीरह बड़े धुंधाम से मनाई थी गुलाम ने अपने वकील मौमिन मलिक के जरिये कोट में याचका दायर कर चुनावती दी थी पिछले महीने 15 मार्च को सीमा हैदर और सचिन ने स्टालगीरह मनाई थी गुतम बुद्नगर के अधिरिक तेवं जिला सत्र न्यायाधीश ने गुलाम हैदर की याचका को स्विकार किया था जिसके बाद अदालत में पेश होने का आदेश शुनाया गया था गुलाम हैदर के मुताबिक सीमा अभी भी उसकी पतनी है उसके पती का राम गुलाम हैदर का है इसके अलाबा जो दूसरे जो भी कागजात मिले हैं उनमें भी गुलाम का ही नामदर्च है और इसी को आधार बराकर गुलाम हैदर सीमा और सचिर मुणा को कोट तक खीच लाया है पिछले दिनों सीमा हैदर की बहन रीमा हैदर भी सामने आई थी जिसमें उसने सीमा को ही कसूर बार माना था रीमा का कहना था कि सीमा हैदर ने गुलाम के साथ ठीक नहीं किया गुलाम ने सीमा और सचिन को 6 करोड का मानहानी नोटिस भी भेजा था साथ ही सीमा के वकील एपी सिंग पर मानहानी का केस किया है सीमा हैदर पिछले साल अपने चार बच्चों के साथ नेपाल के रास्ते भारत में दाखिल हुई थी इसके बाद वो ग्रेटर नवेडा ही रह रही है लेकिन सीमा के पाकिस्तानी पती ने उसके खिलाफ मोर्चाबनी कर दी है अदालत में पहले सीमा और सचिन की पेशी होनी है और बाद में गुलाम हैदर को भी पाकिस्तान से भारत आना है अभी इस पेस में कई ट्विस्ट आना बाकी है यूरो रिपोर्ट न्यूज एती भारत के खिलाफ जहर उगलने वाले पाकिस्तान के पूर्व आंतरिक मंत्री शेख रशीद का नया वीडियो सामने आया शेख रशीद पियोके में हिंदूओं के शक्ति पीट पहुंचे क्या शेख रशीद का हिद्व परिवर्टन हो गया है या वज़ा कुछ और है देखिए ये रवाट ये हैं पाकिस्तान के पुर्व ग्रिह मंत्री शेख रशीद जो मीडिया का कैमरा देखते ही हिंदूस्तान का नामों निशान मिटाने का दावा करते थे हिंदूस्तान के साथ मसलों से जंग करने की अटपटी बातें करते थे इनकी नजर में भारत सबसे बड़ा दुश्मन है पाकिस्तान की इमरान सरकार में जब ये ग्रिह मंत्री थे तो इनकी तूती बोलती थी ये पाकिस्तान के हुक्मरानों में खुद को सबसे उपर रखते थे लेकिन जब इमरान सत्ता से बेदखल हुए तो शेक रशीद के भी बुरे दिन शुरू हो गए अब जब सरकार में नहीं हैं तो इनका कोई नया बयान भी कई दिनों से सामने नहीं आया है अमन की बात करोगे तो अमन से बात होगी अगर जंग की बात करोगे तो जंग की बात होगी और वजीर आजम ने वाज़ तोर पर कहा है कि पाकिस्तान देश्चत गर्दी के खिलाफ है और इमरान खान ने एक वाज़ मेसेज दिया है कि आज सारे हिंदुस्तान के मुसल्मानों पर जो जल्मों सित्म ढाया जा रहा है उसकी वज़ा वो मसला कश्मीर है जो एक्वाम मतिदा की करारदादों के मताबक हल चाहता है लेकिन इमरान खान ने एक वाज़ पैगाम दे दिया है हमने चूड़िया नहीं पहनी हुई हमारे लिए पाकिस्तान जिन्दगी है पाकिस्तान मौत है अगर किसी ने पाकिस्तान की तरफ मेली आंख से देखा तो वो आंखें निकाल दी जाएंगी और ना फिर घास उगेगी ना चिड़ियां चैकेंगी ना मंदरों में घंटियां बजेगी क्योंकि पाकिस्तान मुसल्मानों का वो एक किला है जिसे सारी दुनिया की मुसल्मान देख रहे हैं और इमरान खान की तरफ मेडिया में इन दिनों शेक रशीद का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें शेक रशीद पाक अधिकृत कश्मीर पी ओके की नीलम घाटी पहुँचे थी नीलम घाटी में किसी जमाने में हिंदु मंदेर और शिक्षा का प्राचीन केंद्र शार्दा पीठ है जो अब खंडहर हो चुका है शेक रशीद शार्दा पीठ पहुँचे उनके साथ सुरक्षा कर्मी भी थे और कुछ अस्थानिय लोग जो वीडियो शूट कर रहे थे शेक रशीद शार्दा पीठ पर लगाए गए शिलापट को बेहद ही ध्यान से देखते रहे थे और उसके इतिहास को पढ़कर अपनी जानकारी बढ़ा रहे थे अब सवाल है कि क्या सत्ता से बेदखल होने के बाद शेक रशीद बदल गए है हिंदूओं के खिलाप जहर उगलने वाले शेक रशीद अब हिंदूओं की आस्था वाली जगह पर पहुँचे शेक रशीद का ये नया रूप देखकर चौकना स्वाभाविक है अब शार्दा पीट के बारे में भी जान लेते हैं शार्दा पीट का इतिहास 5000 साल पुराना है कहा जाता है कि बाद में समराट अशोक ने इस मंदर का पुनर नर्मान करवाया था मानिता है कि यहाँ सबसे पहले माशार्दा की उपासना शुरू हुई इसके बाद वैश्णो देवी और खीर भवानी मंदर की अस्थापना हुई कश्मीरी पंडितों की मानिता है कि इस मंदर में तीन देविया निवास करती है पाकिस्तान में तो वैसे ही हिंदूओं और अल्प संख्यकों पर अत्याचार की अकसर खबरे आती है पाकिस्तान में ना जाने कितने हिंदूओं के मंदिरों को तोड़ा गया नीलम घाटी में बने शार्दा पीट की दुर्दशा के पीछे भी पाकिस्तान का ही हाथ है प्राकृतिक आपदा के चलते मंदिर को काफी नुकसान पहुँचा लेकिन पाकिस्तान ने कभी इसका संग्रक्षन नहीं किया कश्बीरी पंडित काफी समय से शार्दा पीट कोरिडोर की मांग कर चुके हैं पाकिस्तान में इसकी मंजूरी भी मिल चुकी है लेकिन पाकिस्तान के हुक्मरानों के मन में कई तरह के डर है जिसे से कोरिडोर बन पाकिस्तान के कई जानकार ये आशंका भी जताते हैं कि जिस तरह भारत ने कश्मीर में आर्टिकल 370 को हटा दिया वैसे ही पीओके को भारत का हिस्साना घोशित कर दे यह मंदिर एलोसी से दस मील की दूरी पर है शारदा पीट कश्मीरी पंडितों की आस्था का मुख्य केंद्र है या नीलम नदी के किनारे है ब्योरो रिपोर्ट न्यूज 18